Hello friends, welcome back to civil buzz 2.0 official YouTube channel. तो फ्रेंड्स देखिए, जैसा कि 31 अक्टूबर को JSSC JE की एग्जाम हुई थी सिविल ब्रांच की, तो उसके जो मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन है उसका मैं यहाँ पे क्वेश्चन लेके आया हूँ और कुछ कुछ का सॉल्यूशन भी लेके आया हूँ। तो देखिए 31 अक्टूबर को जो हुआ था एग्जाम, ये उसका ये क्वेश्चन है, क्या क्या प्रश्न पूछे गए थे सारी चीज़ बताए जाएंगे। मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन है, तो <clears throat> चलिए देखते हैं कि क्या क्या क्वेश्चन पूछे गए थे। लगभग 60 से 70 क्वेश्चन इस वीडियो में इंक्लूड करूँगा फ्रेंड, जितने भी पूछे गए हैं, जितने मुझे याद आए और जितने भी दूसरों से पता चला, तो जो भी बताया, तो उसमें से सात साठ से सत्तर क्वेश्चन इस वीडियो में इंक्लूडेड हैं। तो चलिए देखते हैं कि कौन-कौन से क्वेश्चन पूछे गए थे और एग्ज़ाम का लेवल जो कैसा था। लगभग अगर एग्ज़ाम का लेवल की बात किया जाए तो मॉडरेट टू टफ बोला जाएगा फ्रेंड। अगर ब्रांच पेपर की बात की जाए जो सेकंड पेपर की, तो मॉडरेट से टफ लेवल की क्वेश्चन थी, और जो पहला पेपर था उसमें मॉडरेट बोला जा सकता है ऐसे। तो चलिए देखते हैं क्या क्या क्वेश्चन थी। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड, देखिए JSSC JE 31 October memory based question. सबसे पहला क्वेश्चन देखिए फ्रेंड, व्हाट इज द, सबसे पहला पूछा गया था what is the effective length when the both ends are fixed. Both end fixed बोला गया था फ्रेंड, चार ऑप्शन दिए गए थे जिसमें zero point six five L आपको टिक करना था। क्वेश्चन नंबर 2 देखिए, यहाँ पे इफेक्टिव लेंथ से बहुत ही सारे क्वेश्चन पूछे गए थे फ्रेंड। तो पहला क्वेश्चन तो बोथ एंड फिक्स्ड के केस में पूछा गया था कि इफेक्टिव लेंथ क्या होगा। और देखिए दूसरा क्वेश्चन पूछा गया था effective length when one end fixed and other end restrained in translation but free to rotate. मतलब बोला गया फ्रेंड कि ट्रांसलेशन में तो रिस्ट्रेंड है लेकिन रोटेट फ्री, मतलब रोटेट करने के लिए फ्री है। तो उसका जो होगा फ्रेंड 0.8 एल हो जाएगा आंसर। मतलब बोला गया है एक एंड फिक्स्ड है पूरी तरह से और एक हैंड हिंज है, अगर बोला गया तो फ्री टू रोटेट मतलब हिंज है, तो इसके इस केस में 0.8 हो, एल होता है, तो वही है आंसर इसका। क्वेश्चन नंबर 3 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 3 देखिए फ्रेंड, पूछा गया था one end fixed and other end restrained against rotation but not in translation. मतलब कि बोला गया ऐस, कुछ इस प्रकार का फ्रेंड, जैसे फिक्स्ड है एक एंड में और एक एंड में कुछ ऐसा है, इस टाइप का जो बनता है, मतलब रोटेट नहीं कर रहा है लेकिन ट्रांसलेट कर रहा है, मतलब इधर उधर जा सकता है, तो उस केस में 1.2 एल होता है। और देखिए तो इस, इस तरह का जो 6-7 केस है फ्रेंड सभी देख लीजिएगा आप, ताकि अगर नेक्स्ट बार आए तो आप बना सकते हैं अच्छे से। इस देखिए फिर पूछा गया था calculate Eulers buckling load when effective, effective length given था 3 metre and both end fix था, तो देखिए इसका जो आंसर आएगा 0.11 पाई स्क्वायर ई आई ऐसे करके दिया गया था आंसर। और देखिए फ्रेंड क्वेश्चन नंबर 5 में सेम क्वेश्चन पूछा गया था फ्रेंड, लेकिन इस बार डेटा चेंज, चेंज था, 4 मीटर कर दिया गया था, तो उसका भी आंसर देख लीजिए यहाँ पे। क्वेश्चन नंबर 6 देखिए friend, what is the combination of bitumen and sand called. तो देखिए फ्रेंड बिटुमिन और सैंड का कॉम्बिनेशन को पूछा गया तो फिलर ऑप्शन था, बाइंडर था, असफाल्ट था और भी कुछ था, वो याद नहीं आ रहा है। तो आपको जो देखते जो लगता है वो बताइएगा आप comment में आंसर इसका। क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए, यहाँ पे पूछा गया था plane tangent to the level surface, जो कौन सा प्लेन है जो कि लेवल सरफेस के टेंजेंट में रहता है and perpendicular to the plumb line called, तो उसका राइट आंसर होगा फ्रेंड हॉरिजॉन्टल प्लेन। इसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर एट पूछा गया था, व्हाट इज द, सॉरी यहाँ पे देखिए, what is the flaky size aggregate if passing size pass, मतलब चालीस एम एम सिप से पास हो जा रही है और बीस एम एम साइज में रिटर्न कर जा रही है। इस टाइप के दो क्वेश्चन थे और आपको फ्लैकी साइज का एग्री-, मतलब फ्लैकी साइज एग्रीगेट का मीन साइज बताना था। तो आप लोग जानते हैं जीरो पॉइंट सिक्स टाइम्स होता है एवरेज का। और देखिए फ्रेंड एक ऐसा कुछ दिया गया था, दो channel section back to back connected थे बैटन के साथ, तो उसका आंसर होगा double channel back to back with double battening. और देखिए इस एक ये भी क्वेश्चन था, इस टाइप का क्वेश्चन था, लेसिंग से कनेक्टेड था, तो डबल लेसिंग इंटरसेक्टिंग होगा इसका आंसर। और देखिए इसके बाद पूछा गया था साइज ऑफ एग्रीगेट इज चालीस M M, then maximum air content कितना होगा, मतलब एग्रीगेट का साइज दे दिया गया था फ्रेंड चालीस एम एम और बोला गया था कि एयर कंटेंट इसमें कितना परसेंट होगा, तो ऑप्शन दिए थे, तो इसमें आप इस सभी का डेटा देख लीजिएगा। और, और भी एक सवाल पूछा गया था, पहले तो चालीस एम एम का पूछा, फिर दस एम एम का पूछा, फिर इसके बाद पूछा कि मैक्सिमम एयर कंटेंट, तो आप लोग इसका देख लीजिएगा सॉल्यूशन का। इसके बाद देखिए फ्रेंड दो सेक्शन दिए गए थे, एक मतलब दोनों आई सेक्शन ही थे, बस उसका आपको सी जी निकालना था बॉटम से। तो इस तरह का टू दो क्वेश्चन दिए गए थे, इसमें इसका डेटा मुझे याद नहीं है, बस ऐसे फिगर थे। और देखिए एक क्वेश्चन बीम से दिए गए थे, ऐसा बीम था और यहाँ पे पी लोड एक्ट कर रहा था, तो बताना था कि मतलब इस ए, ए पॉइंट में कितना रिएक्शन आएगा, ए और बी यहाँ पे था तो एक पॉइंट में कितना रिएक्शन आएगा। और देखिए फ्रेंड कुछ इस तरह का फिगर दिया गया था और कुछ क्वेश्चन पूछा गया था, वो माइंड में नहीं है, फिगर बस याद है कि इस तरह का क्वेश्चन एक फिगर दिया गया था। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन देखिए फ्रेंड, इस टाइप का फिगर दिया गया था और ये टाइप टू जो इस टाइप का जो बन रहा है वो किस सेक्शन के लिए है, प्लास्टिक सेक्शन के लिए, सेमी प्लास्टिक की, कॉम्पैक्ट प्लास्टिक की, इलास्टिक। तो इसका राइट आंसर होगा फ्रेंड प्लास्टिक होना चाहिए इसका राइट आंसर। और देखिए फ्रेंड क्वेश्चन नंबर सत्रह देखिए, which of the following is primary, primary air pollutant पूछा गया था, तो ऑप्शन में था S O two, C O two, suspended particular matter और या फिर फॉर्मेल्डिहाइड। तो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड फॉर्मेल्डिहाइड जो है कि सेकेंडरी एयर पोल्यूटेंट है। फिर अगेन एक्स्ट्रा इसी तरह का क्वेश्चन पूछा गया था फ्रेंड कि कौन सा सेकेंडरी एयर पोल्यूटेंट नहीं है, तो देखिए H two S O four है, ओजोन है, फॉर्मल्डिहाइड है, एस ओ टू नहीं है, तो राइट आंसर हो जाएगा एस ओ टू।
और देखिए फ्रेंड क्वेश्चन नंबर उन्नीस में नॉइज लेवल से पूछा गया था फ्रेंड, नॉइज लेवल पूछा गया था hospital with full consideration of comfort and practical. तो इसका मुझे लग रहा है कि ए होना चाहिए बीस से पैंतीस परसेंट, क्योंकि फुल कंफर्ट बोला गया है, तो ऐसे तो होता है तीस से पैंतालीस के आसपास होता है, तो लेकिन नहीं दिया गया है तो यही हम मुझे लगता है होना चाहिए, लेकिन बहुत कोई बता रहे थे कि चालीस से पचपन भी हो सकता है, तो आप देख लीजिए लीजिएगा जैसा आपको ठीक लगे, और अगर नेट में सर्च मार के देख लीजिएगा। और देखिए नॉइज लेवल ऑफ ऑफिस भी पूछा गया था, सेम ऑप्शन था इसमें भी। इसके बाद पूछा गया था फ्रेंड साइन से, रोड रोड साइन से, तो देखिए इस तरह का मतलब ट्रैफिक साइन था और पूछा गया था कि क्या है। तो देखिए यहाँ पे मुझे लग रहा है कि एक यहाँ पे डबल लाइन का एंड हो रहा है, यहाँ पे देखिए डबल लाइन था, यहाँ इधर पे नहीं है तो एंड ऑफ डबल लाइन था। और फिर इस तरह का कुछ फिगर था फ्रेंड, पूछा गया था स्लीपरी है कि मिएंडरिंग रूट है कि सरपेंटाइन है कि कर्व है। बहुत ही कंफ्यूजिंग क्वेश्चन थे क्योंकि सभी ऑप्शन एक जैसे लग रहे थे। इसके बाद देखिए फ्रेंड यहाँ पे बेंडिंग फार्मूला से पूछा गया था कि कौन सा बेंडिंग फार्मूला जो लिखा हुआ है नीचे में वो गलत है। तो देखिए फ्रेंड ये जो है ये नहीं आ रहा है बेंडिंग फार्मूला से, तो ये बिल्कुल गलत है। इसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर चौबीस, what is the value of live load on truss having slope ten degree, ऐसा करके कुछ पूछा गया था फ्रेंड। तो आप सभी को कुछ इसका जो राइट आंसर होगा friend zero point seven five हो जाएगा, क्योंकि इसका जो फॉर्मूला होता है zero point seven five minus zero point zero two W slope theta theta minus ten, तो उससे जीरो पॉइंट सेवन फाइव आएगा इसका आंसर। इसका देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव में what is the value of bulk modulus निकालना था, ई मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी दिया गया था और पॉइजन रेशियो दिया गया था। इसी तरह शियर मॉडुलस भी निकालना था और पॉइजन रेशियो दिया हुआ था और मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी दिया हुआ था। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस देखिए, what is the lag distance पूछा गया था friend, lag distance when two way single lane, मतलब टू वे ट्रैफिक था, सिंगल लेन था, तो उसमें लैग डिस्टेंस बताना था। डाटा जो है मुझे याद नहीं है, तो बस जो भी आएगा उसका दुगुना करना था, बस आपको ये बताना था क्योंकि ये केस दिया गया है टू वे सिंगल लेन। और देखिए what is the braking distance भी पूछा गया था, सेम केस था, two way traffic with single lane, data मुझे याद नहीं है। क्वेश्चन नंबर देखिए फ्रेंड उनतीस में what is the moment of inertia of semi circle of radius बीस सेंटीमीटर, तो सेमी सर्कल का मोमेंट ऑफ इनर्शिया पूछा गया था फ्रेंड, बीस सेंटीमीटर का रेडियस था। और देखिए यहाँ पे question number thirty, what is the quantity of plastering, plastering का क्वांटिटी पूछा गया था बोथ साइड में, हैविंग डायमेंशन चार मीटर इंटू इंटू तीन metre with thickness thirty centimetre and also find rate per metre cube, ये भी पूछा गया था फ्रेंड। और देखिए इसका question number thirty one, what is the value of shear stress when shear force दिया गया था आठ किलोन्यूटन और टॉर्क दिया गया था चार किलोन्यूटन मीटर। इसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टी टू पूछा गया था friend, what is the value of shear stress by the method of Van shear test, तो वैन शियर टेस्ट से जो फॉर्मूला निकलता है फ्रेंड उस फॉर्मूला का यूज करके आपको ये बनाना था। इसके बाद देखिए इसके बाद क्वेश्चन पूछा गया था question number thirty three, what is the Volume of earth work by trapezoidal trapezoidal formula से जो वॉल्यूम निकलता है फ्रेंड, वो यहाँ पे पूछा गया था क्वेश्चन। यहाँ पे जो ए not, A N और जो मिडिल एरिया है वो सब का वैल्यू दिया गया था और डी का भी वैल्यू दिया गया था, तो आपको सिंपली उसको फॉर्मूला में अप्लाई करना था तो सीधे बन जाता, आंसर आ चुका था। देखिए इसका पूछा गया था what is the size of stop sign जो कि ऑक्टागोनल होता है, उसमें पूछा गया था कि उसका उसका साइज क्या होता है। तो बहुत दो, दो तीन ऑप्शन थे फ्रेंड जिसमें कंफ्यूजिंग दो ऑप्शन थे, जो एक में 900 सौ एम एम था और एक में 1200 सौ एम एम था। तो 120 किलोमीटर आवर लिखा हुआ है, तो इसमें क्या होना चाहिए फ्रेंड आप लोग comment में बताइएगा, 900 सौ एम एम होना चाहिए या फिर 1200 सौ एम एम। इसके बाद देखिए friend question number thirty five, what is the value of actual area when map area, map area दिया गया था फ्रेंड थर्टी सेंटीमीटर का स्क्वायर और स्केल दिया हुआ था एक centimetre is equal to seven metre. तो इसका राइट आंसर कम से कम चौदह सौ सत्तर आ रहा था फ्रेंड, तो आप लोग बताइएगा कितना आ रहा है आप लोग का। What is the moment of area about centroidal axis of plane lamina, ये पूछा गया था क्वेश्चन फ्रेंड। इसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन पूछा गया था, कैंटिलीवर बीम दिया गया था और उसमें यूवीएल मतलब कि यूनिफॉर्मली वेराइड लोड लग रहा था, इस टाइप का कुछ लोडिंग था, इसका डिफ्लेक्शन बताना था आपको। तो डिफ्लेक्शन का फॉर्म आपको फॉर्मूला डायरेक्ट याद होना चाहिए फ्रेंड, डब्ल्यू एल का पावर फोर बटे थर्टी ई आई। इसके बाद देखिए पूछा गया था फ्रेंड थर्टी एट में what is the maximum bending moment of simply supported beam with U D L, तो आपको इसका आंसर पता ही होगा फ्रेंड, डब्ल्यू एल स्क्वायर बटे एट ई एट। इसके बाद देखिए थर्टी नाइन क्वेश्चन में location of maximum bending moment in cantilever, cantilever beam में लोडिंग दिया गया है और बता रहा, पूछ रहा है कि मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट का जो लोकेशन होगा वो कहाँ पे होगा। तो आप लोग पढ़े होंगे फ्रेंड, जब भी बनता है मोमेंट तो कुछ इस टाइप का बनता है, तो मतलब मैक्सिमम जो होता है सपोर्ट में होता है और मिनिमम जो होता है फ्री एंड पे होता है फ्रेंड, तो एट सपोर्ट हो जाएगा इसका आंसर। इसके बाद देखिए फ्रेंड वाटर का जो क्लासिफिकेशन है क्लास ए टू ई, उससे तीन क्वेश्चन पूछे गए थे friend, class A, class B, class C, class D, class E जो है उसमें से क्लास ए के बारे में पूछा गया था, क्लास सी के बारे में पूछा गया था और क्लास ई के बारे में पूछा गया था। इसके बाद देखिए इसका पूरा मतलब डेटा होता है फ्रेंड, वो देख लीजिएगा आप लोग, और अगर ऐसे मैं, मुझे मैं दिखा देता हूँ आपको डेटा वो। देखिए फ्रेंड अभी डेटा मुझे नहीं मिल रहे हैं, जैसे डेटा मिलेगा मैं टेलीग्राम में भेज दूंगा, आप जल्द से जल्द CIVIL BUZZ 2.0 ज्वाइन हो जाइएगा, वहाँ पे आपको मिल जाएगा डेटा। तो चलिए देखते हैं इसके बाद question number forty one, thickness of base slab of retaining wall पूछा गया था, तो तीन सौ एम एम होना चाहिए फ्रेंड, आंसर मुझे लग रहा है। बयालीस देखिए moment of inertia of circular, circular in term of R, radius के टर्म में सर्कुलर सेक्शन का आपको मोमेंट ऑफ इनर्शिया पूछा गया था। इसके बाद देखिए friend question number forty three, maximum content of chloramine पूछा गया था, जो कि चार मिलीग्राम पर लीटर होता है, मतलब पीपीएम जो भी है। चौवालीस देखिए एंगुलरिटी नंबर से एक क्वेश्चन था। <coughs> फोर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन देखिए फ्रेंड, वाटर रिटेनिंग या फिर लिक्विड रिटेनिंग स्ट्रक्चर का I S code पूछा गया था फ्रेंड, तो I S code three three seven zero होता है फ्रेंड इसका कुछ।
क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स देखिए फ्रेंड, स्टेटमेंट जो स्टेटमेंट के क्वेश्चन थे फ्रेंड वो काफ़ी क्वेश्चन पूछे गए थे, लगभग तीस से पैंतीस क्वेश्चन स्टेटमेंट थे। स्टेटमेंट ए और स्टेटमेंट बी बताना था आपको कौन सा करेक्ट है कौन सा इनकरेक्ट है, या फिर दोनों करेक्ट है कि दोनों इनकरेक्ट है, ये भी बत, ये बताना था। तो काफ़ी लेंदी लेंदी क्वेश्चन थे स्टेटमेंट और स्टेटमेंट और इसका स्टेटमेंट ए स्टेटमेंट बी करके, तो आपको उसमें बताना था कि आंसर क्या होगा। इसके बाद देखिए फ्रेंड जनरल इंजीनियरिंग में कुछ क्वेश्चन जो जो याद आए मुझे मैं बता रहा हूँ। देखिए रेफ्रिजरेशन का जो रेफ्रिजरेटर का जो सीओपी निकालना था, वैसे के दो क्वेश्चन दिए गए थे, और थेवेनिन तो थ्योरम और नॉर्टन थ्योरम के जो मैंने वीडियो बनाई थी फ्रेंड, उससे कम से कम उस वीडियो से कम से कम छः क्वेश्चन आए थे, तो वो ये सब भी आए थे। जैसे कि थेवेनिन मैंने बताया था आपको कि इसे वोल्टेज सोर्स होता है और सीरीज में लगता है, और नॉर्टन में करंट सोर्स लगता है और पैरेलल में लगता है। और देखिए स्टेटमेंट से दस क्वेश्चन थे पहले पेपर में, और इसमें एक कंप्यूटर के जो क्वेश्चन पूछे गए थे फिर U N I A C में एन किसके लिए मतलब इसका एन का फुल फॉर्म क्या है, तो न्यूमेरिकल्स होता है फ्रेंड। इसके बाद झारखंड जीके से पूछा गया था जयपाल सिंह जो उन्नीस सौ अट्ठाईस के में गोल्ड मेडल जीते थे वो कौन सा ओलंपिक में जीते थे, एम्स्टर्डम, इसका आंसर होगा फ्रेंड। इसके बाद देखिए रेसिस्टेंट निकालने बोला गया था और वोल्टेज और करंट दिया गया था फ्रेंड। इसके बाद देखते हैं, देखिए क्या है इसके बाद, देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए थर्मोडायनेमिक्स से क्वेश्चन पूछा गया था friend, thermodynamics first law related to, तो टोटल एनर्जी था ऑप्शन में। और देखिए क्वेश्चन नंबर एट में झारखंड नृत्य से रिलेटेड पूछा गया था जो कि मार्च और अप्रैल में मनाते हैं जिससे उपज अच्छी हो इसके कारण, तो ऑप्शन थे फ्रेंड पाइका था, फिर मुंडारी था, फिर हेरो था और कुछ था ऐसे मुझे याद नहीं आ रहा है, तो अभी तक राइट आंसर पता नहीं चल पाया। और देखिए पूछा गया था फ्रेंड एक बुक है the discovery of discovery of M C McMahon line, discovery of discord पूछा गया था, तो वो पूछा गया था <clears throat> उसके जो राइटर हैं कुछ कर्म का कर्माकर कुछ करके थे, तो किस राज राज्य के राज्यपाल हैं, तो वो पूछा गया था फ्रेंड। तो इसका राइट आंसर शायद होना चाहिए हिमाचल प्रदेश होना चाहिए। इसके बाद देखिए फ्रेंड आंध्र प्रदेश का नृत्य से पूछा गया था दो क्वेश्चन। इसके बाद कंप्यूटर के बहुत ही आसान क्वेश्चन पूछे गए थे, दो मैच ऑफ द फॉलोइंग थे, मतलब चारों को मिलाना था, इनपुट आउटपुट डिवाइस करके इस तरह करके का था। और देखिए इसमें इनपुट आउटपुट डिवाइस से क्वेश्चन भी थे। इसके बाद देखिए फ्रेंड जनरेशन ऑफ कंप्यूटर आप पढ़ लीजिएगा, ऐसे आया आया तो नहीं था लेकिन आने का संभावना मुझे लग रहा है कि जनरेशन ऑफ कंप्यूटर से आ सकता है, तो बहुत छोटी टॉपिक है तो आप पढ़ सकते हैं इसे। जैसे जैसे कि पहला जो फर्स्ट जनरेशन कंप्यूटर किस ईयर से किस ईयर तक हुआ था, उसमें क्या यूज हुआ था, जैसे वैक्यूम ट्यूब ट्यूब की ट्रांजिस्टर, ये सब इंटीग्रेटेड सर्किट किसमें आया था, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस किसमें आया था, U L S B P L ऐसे करके मतलब पढ़ लीजिएगा ताकि कोई भी सवाल पूछे तो आपका मिस ना हो, क्योंकि वो पिछले जो इलेक्ट्रिकल ब्रांच के एग्जाम हुआ था उसमें पूछा गया था।
और देखिए रीजनिंग के क्वेश्चन बहुत ही आसान क्वेश्चन पूछे गए थे। रीजनिंग में आसान क्वेश्चन पूछे गए थे, जिससे कि सत्ताईस, अट्ठाईस, छत्तीस, तिरसठ और एक सौ सत्ताईस दिया गया है। तो मतलब one, two, three, four, five का क्यूब करके आ रहा था, तो एक सौ पच्चीस जोड़ना था, तो टू फिफ्टी टू शायद आ रहा था इसका आंसर। इसके बाद एवरेज स्पीड निकालने बोला गया था फ्रेंड। सिंपल इंटरेस्ट भी निकालने से एक क्वेश्चन आया हुआ था। और जीके के क्वेश्चन बहुत ही टफ थे, बहुत मतलब इंडिया जीके तो नहीं बोल सकते हैं, दूसरे दूसरे स्टेट का जीके पूछ दिया गया था फ्रेंड।